लुद्याना दे रेंड वाले एक लव्या गौड ने हर्याना जुडीशियल सर्विसिज दे पेपर देविच पंजुमार रैंक हासल किते ते जाजबनें एक लव्या ने महज 30 साल दी उमर देविच ही अपने सुपन्यानू पूरा करके माप्यां दा नाम रोशन किते जिस कारण हुण परिवार देविच खुशियां दा महाल वे खण्णू मिल रहे हैं मापे अपने पूतो ते मान महसूस कर रहे नी जानकारी मुताबी की कलव्या गौड दे पिता इंकम टेक्स डिपार्टमेंट देविच बतार अफसर तैनाथ नी आते उन्हा दे दादा जी वी रिटाइड जाज रहे चुके ने इथे वी दसना बांदा है के एक लव्या गौड दे वलो जिते अन्थक मेनत दे नाल ती सालां दी उमर दे वीच हे मुकाम हासल किते है अधर परिवारक मेंपरा दे विच खुशी दा महाल वीवे खर्णू मिल रहे है ओथे ही एक लव्या गौड दे पिताने के है के उन्हा दे पूत ने अपने दादा जी दे नक्षे कदम दे चाल दे फई जाज दी पद भी हासल किती है अधर गालबात कार दिया एक लव्या गौड ने के है के उसने हर्याना जुडिशियल सर्विसेज दे वीच पंजवा रैंक हासल किते है जिस्तों बाद ओहो जाज बनिया है उसने के है के उज़े सुपनयानों पूरा कर्ण पिछे उज़े परिवार दा बहुत योगदान रहा जिस कार्ण उसने हे मुकाम हासल किते है फिलहाल एक लव्या दे जाच बनन दे परिवार दे विच खुशियां दा महाल बने आ हुया है नमस्कार सश्यकाल मेरा नाम एकलवया गॉड है मैंने इस साल हर्याना सिविल सर्विसे जुडिशल ब्रांच एक्जाम क्लियर किया है और आइव सेक्योड फिफ्थ रैंक मैं इसी फिल्ड में आना चाहूंगा मेरे गांफादर भी जुडिशी में ते ही रिटार डिशल सेशन जाज फ्रॉम लुडियाना तो इस अद बन मैं गोल और इसका जो मेरा प्रोसेस एक जो रहा है इस बिन अ इस बिन अ लॉग जोणी और एक टिडियस एक टिडियस और एक काफी अदलब एक मतलब एक टिडियस एक लॉग जॉणी और इसमें मतलब काफी हाट वर्क इसमें लगता है और मैंनत लगती है तो काफी मैंनत इसमें नौल हुई है जो इसमें सहयोग पेरेंट्स का तो मिश्या मतलब रहा ही है तो आइम अल्वेज ग्रेट्फल तो मैं मादर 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 और मैंने त्यारी हमेशा मेरी खुद से घर बैठकी हुई है जो उस्टो बी अनौल वेज जो वेड़ा इस भी अजी तो अनौल में बहुत ग्रेट्फुल हो कि उच्छी वहा दिए उनूने मुझे वह में अको भी पोल्ची जो है जो है उनौने में हमेशा बलब रहाबर और बापां जो है उन्होंने हमेशा देंज है यहाद यह पर तो यह जो जो बनाए रख विश्वास था उनको विश्वास था उनको मेरे कैलेबर पे उनको विश्वास था तो उनको ने एक बार भी निका कि यूशुड लीवट तो कितने गंटे पड़ते थे और कैसा अपका सफर रहा है सफर्ड लग जैसे मैंने का लॉंग जनी रहे बड़ एक मेरे लिए इंजोईबल सफर रहा है मैं को मतलब मैंने पूरे प्रोसेस को इंजॉई करा इसको मैंने अच मतलब पढ़ाई करी तो मेरे घंटे ऐसे कोई फिक्स नहीं होते थे कि मेरा मिश्य यह मानने कि आपके घंटे से जाधा आपकी जो कॉलिटी आपकी कॉंसेटेशन फोकस है और आपका जो एक इंट्रेस्ट बना रहना चाहिए वह जाधे इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपने सब्जेक्ट पे ग्रास लो कॉंसेप्ट क्लाइट आप बाहर देखते हो इस ब्रॉट देलाइट और आप जब खतम उठते हो क्यों तो रात हो चुकी होती है तो आप पढ़ाई के लिए उठते हो यह थोड़ा खाने पिने के लिए बुक्स है तो तो उस तहीं पर गंटे चले जाते हैं में भी 14 आर्स 15 आर्स तो मेरा यही थ नहीं था कि इन दोनों में से कोई भी जो स्टेट मिल जाए और आम गुड़ विड़ यह उड़ जाए और मेरा हमेशा से यह रहा है कि अल्दो मैं पंजाब से बलों करता हो बट मेरे फादर चैन्रल सर्विस में थे तो थो हमारा बाहर हम आल और इंडिया है मेरी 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 स्कूलिंग मुंबई से हुई है और मेरी कॉलेज लॉव मेरी चंडिगर से विए सो मैं इस पामले में में हम बेरी फ्लेक्सिबल और मेरे को यह टांसफर्स और घर से थोड़ा यह दूर एन यह दूर और इस नॉट इस नाट इस रहा हूँ इस की बात करें कितनी है जाद् तो इडिज अल्वेज आपी मुएंट किया फैमली की थूआउट शुरू से सपोर्ट रही है हमेशा से उन्होंने कभी डी मोटिवेट नहीं किया और हमेशा हूँ कांस्टेंट ले इंकारेज करते रहे और हमेशा मुझे जहां पर मुझे कभी मैंने लगना कि मेरा को लग किता हर्याना जुडिशली देविट स्लेक्ट होए नहीं किसी के नाल तुसी देख देओ क्योंकि आप तुसी एक जॉब ती जॉबस्त है बहुत बज़े किते नाम रोशन्दा किते जिच कोई शक निहागा ते होनार ते शुरू तो इसी गा बहुत इंटलिजेंट सी गया ते सवनु कदे कदे जुरू लगदा सी भी मेनत करदा कि नहीं करदा सो ओधा ता फिर रिजल्ट तो पता लगदा कि मेनता किती है तदे बहुत चंगा रहन के ने सेक्योर कीता है और अधरवाई जी तुसी देखोंगे शाड़े कोल वैसे भी इननों भी समय सी के ऑप्शन बहुत ज्यादा नहीं होंते जड़े जड़े सर्विस क्लास दे वीच आगे है तो शाड़ी दा क्योंकि थार्ड जर्नेरेशन है मेरे फादर भी जॉब दे वीच सेगे सु मैं भी जॉब चाहे है चाहे पामेसी अगरिकल्टरिस थागे बट अधरवाईज कोई अपना काम के जित इता मन है तो यह शाहिद इन और सी मिरे सनु गदे नहीं बहुत ज़्यदा जाहर ने किता कि जूरूसरी जाना है क्योंकि जिदो बहुत चोटा छी गार थे मेरे फादर ना उनसी उननने बहुत प्यार शी उनना आना जाना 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 पर है कोट भी दो एक चेकर तो बाद होन जुरूर दास्ता है कि मरी इच्छा सीगी तो पहला है नहीं देखेंगे बट आव दे ग्रैंट फादर नू फालो किता है तो बहुत बहुत मेंत किती है तो मैं तो नहीं सक्षिए करें उमीद थोड़ा चांस नहीं सिगा लगदा तो अटा कि पेरेंट्स दा ख नहीं होंदा जी बेसीकली किया कि पढ़ाई या उता आप दे मन ना लिह होंदी है तो बच्चे नो तुसी जिना मर्जी के जाओ तो तुसी गाइड़ांस ना दे सकते हूं तुसी दास सकते हूं कि एक जड़ा फर्मॉला है गा ओ यहाँ है तो यह ता तुसी जड़ी पहल नहीं होंदी इसी बड़ा मुटा यह दसर दे भी पढ़ लो या क्योंकि मैं भी राओ किती हुई है तो थोड़ा बहुत दिल लाओ दा कोई डिसकॉशन होवे ते पुछ सकते हैं बट अधर बाई ते अपनी मिनत होंदी है किसे दे कैनल किसे करना नहीं होंदा ए अंद्रो जे अर्ज होवे बन देनों कि मैं कुछ बनना है मैं कुछ करना है तो ओही अर्ज जड़ी है या ओही इच्छा शक्ती जड़ी है ओतनों सिक्सेस्फुल कर दी है होन सर सेलेक्ट हो चुके नहीं कर देवेच खुशियां दा महौल बहुत जड़ा होंदा है बच्चे दा जदो सेलेक्शन होंदी है पहला तो उन्हों एक तांग कहलो रहें दी है बेने की कर रहा है सेटल किती होना है प्रैक्टिस भी पहुत जड़ा नाम कमा सकते लोग कर उन्हों केंदेया तसली या कंटेंटमेंट नहीं आदी होनकी सेलेक्शन तो बाज जड़ी है कंटेंटमेंट आगी है दूसरा एदे एधे इच्छा वासी मिलती और जाज़ता ही एगा सब्सक्रें मेंदेंदा पूरी हुई तो अनुग च्छीज है और आज टेड़ी इस् रिस्ते दाद डिड़ी है नान की दाद के साइड दे सारे आके नो परसनली मिलके गया है परसनली नो मतलब मुबारक देन दी थे पिछली पाइज देन तो सारे आ रहे है